हेलो स्टूडेंट्स तो हम अभ्यास सागर के पाठ चार का हम पढ़ रहे थे उपसर्ग और प्रत्यय, ठीक है? तो पिछले वीडियो में हमने उपसर्ग और प्रत्यय को जोड़कर नए शब्द बनाए और साथ ही साथ हमने मूल शब्द और प्रत्यय भी अलग करके देखा, मूल शब्द और उपसर्ग को भी जोड़कर और अलग कर कर भी सीखा। तो चलिए आज हम प्रश्न दस की ओर बढ़ते हैं। नौ तक हमने कर लिए थे। प्रश्न दस देखते हैं कि क्या कहा गया है। तो इसको ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यहाँ पर नहीं तो गलत हो जाएगा आपसे, ये मैं बता दूँ। यहाँ प्रश्न दस दिया गया है कि नीचे दिए गए वाक शब्दों में एक प्रत्यय लगाकर उदाहरण के अनुसार नए शब्द लिखिए। उदाहरण क्या है? देखिए कैसे दिया है, समाज जमा इक, सामाजिक। अब ऐसा क्यों कहा? समाज जमा एक सामाजिक क्यों नहीं बना, सामाजिक क्यों बन गया? तो इसका भी एक तरीका है, विधि है कि किस तरह से ये बदला। देखिए अ आ में यदि एक प्रत्यय जुड़ता है, ठीक है, अ आ में एक प्रत्यय जुड़ता है तो आ बन जाता है, ठीक है, अ आ। अब जैसे मैं अ और आ दोनों का उदाहरण दे देती हूँ, आप स्वयं समझ जाएंगे और कर भी लेंगे आसानी से। देखिए आपने क्या करना है, मैं आपको चलिए बताती हूँ। देखिए थोड़ा सा इसको बड़ा कर दूँ ताकि ध्यान से। अब इसमें हमने कहा अ आ में एक प्रत्यय जुड़ने से क्या बनता है, आ, ठीक है। ये सारे क्या है, यहाँ पे एक प्रत्यय देख रहे हो, बिल्कुल ठीक है, है ना, सब जगह एक जुड़ा है। अब अ आ तो है कहाँ पे, आप सोचेंगे। देखिए ये स्वर है और ये सिर्फ साउंड आएगी आपको, आवाज़ आएगी, स अ के आई। अगर यहाँ सा होता तो भी आ होता, ठीक है। तो आपने क्या देखना है, इसका पहला वाला और इसका भी पहला, ठीक है। हमने दोनों के पहले पहले देखे ना, हमने इधर भी पहला देखा स, और इधर ये तो पूरा ही देखना है, एक पहला तो देखना ही नहीं, सॉरी। यहाँ स अ, ठीक है, अ स बोल रहे, स अ की साउंड आई, अ में एक प्रत्यय जुड़ा तो क्या बन गया, सा। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, साप ता हिक। क्लियर?
ऐसे ही देखिए संसार, स साउंड आई, एक प्रत्यय, तो क्या बन जाएगा? सांसारिक। एक ई है ना छोटी, तो छोटी ई की मात्रा लगेगी यहाँ पर। ऐसे ही धार्मिक, धर्म, एक पूरा ही आ गया अ के साउंड है ना, यहाँ पे अ ही है, ठीक है, तो यहाँ पे पूरा ही आ बन जाएगा, मतलब बड़ा आ ही बनेगा, चाहे छोटा अ की साउंड आए चाहे बड़े अ की। देखो जहाँ यहाँ बड़ा आ गया ना, माँ, माँ, मास लिखा है, माँ, हमने पहला ही अक्षर देखना है और एक प्रत्यय देखना है, ये जुड़ेगा तो वह यही रहेगा, मासिक ही रहेगा। ये देखिए यहाँ पर मासिक, ठीक है, यहाँ पे रहेगा। ये क्या बन गया? आर्थिक, आर्थिक, ठीक है, आर्थिक बनेगा। अब ऐसे ये क्या बन जाएगा? धार्मिक, ये इसके साथ आएगा, यहाँ ज़रा इसमें ऐसी राइटिंग आती है। और ये सांसारिक, ठीक है, एक की मात्रा लग जाएगी आगे, सांसारिक। हमने पहले वाले का ही चेंज करना है, हमने बड़ा आ ही करना है, ठीक है। तो ये देखिए आपके सामने ये हो गया, ठीक है। अ आ, चाहिए कोई भी साउंड आए अ आ, तो उसमें एक प्रत्यय जुड़ा तो आ ही रहेगा, तो पहले वाले शब्द में क्या आ जाएगा? आ आ की मात्रा जुड़ गई। सांसारिक। अगर मैं इसी को अलग करने को बोलूं कि मूल शब्द प्रत्यय अलग करो या एक प्रत्यय अलग करो, क्योंकि ये सब क्या है, ये एक प्रत्यय है, ठीक है। तो मैंने शब्द दिया होगा सांसारिक, अब करो अलग, तो आप कैसे करेंगे? संसार जमा इक, आप ऐसे करेंगे, ठीक है। आप ऐसे नहीं करेंगे सांसार जमा इक, संसार जमा इक, ऐसे, ठीक है। चलिए अगला बढ़े। अब ये एक प्रत्यय यदि ई में जुड़ जाए तो क्या बन जाता है? ई ई में यदि एक प्रत्यय जुड़ता है तो बनता है ए, बड़ा ए बना ना। और चेंज कहाँ करना है? हमने फर्स्ट वर्ड में ही चेंज करना है, ठीक है। अब आप इसको देखेंगे, ई ई में यदि एक प्रत्यय जुड़ता है तो बड़ा ए, तो इस इसको हम कैसे लिखेंगे? बड़े ए की मात्रा कैसे आएगी? ये आएगी, ठीक है, डबल आएगी ना, डबल मात्रा आएगी ना, इस तरह से आती है ये वाली मात्रा। तो अब देखिए इसमें लिखा है जीव जमा इक, तो हमने क्या देखना है, ये पहला वाला जी ई, बड़ी ई है ना, बड़ी ई, ठीक है, और ये छोटी ई वाला भी देख लो, छोटी ई में एक प्रत्यय जुड़ गया, छोटी ई में एक प्रत्यय जुड़ गया, तो क्या बनना है, मात्रा यही रहेगी, बढ़ेगा बड़ा ए, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे, अब हमने फर्स्ट वर्ड ही चेंज करना है, अब ई की मात्रा हट जाएगी क्योंकि रूल के अनुसार, ठीक है, नियम के अनुसार क्या बन जाएगा, जैविक। अब विक क्यों बन जाएगा, क्योंकि ई हमने ऐसे थोड़ी ना लिखनी है, ई की मात्रा लिखी जाती है। जैविक बन गया ना, साउंड आ गई। ऐसे ही नी, नीति जमा एक क्या बन गया, नैतिक, है ना, नैतिक, क्योंकि ई ऑलरेडी लगा है तो फिर हम वैसे ही रहने देंगे, नैतिक ऐसे बन जाएगा, ठीक है। ऐसे ही शिक्षा, छोटी ई है ना, ये बड़ी ई थी, हाँ छोटी ई में एक प्रत्यय जुड़ा तो भी ए ही बनेगा, तो शैक्षिक। क्लियर। ऐसे ही ये क्या बन जाएगा, वैचारिक। क्लियर। ऐसे ही वैज्ञानिक। क्लियर, ठीक है। तो अब ये याद रखना है, एक प्रत्यय यदि अ आ में जुड़ता है तो बनता है बड़ा आ, ठीक है। और एक प्रत्यय यदि इ ई में जुड़ता है, है ना, इ ई में एक प्रत्यय जुड़ता है तो बनता है बड़ा ए, ठीक है। तो ये आपने इस तरह से कर लेना है, ठीक है। जैविक, नैतिक, शैक्षिक, वैचारिक, वैज्ञानिक, ठीक है। अच्छा, इसमें ना ये प्रश्न बारह और तेरह, देखो ये आओ दोहराए हैं ना, बारह, तेरह और चौदह, ये प्लीज़ ये स्वयं आप करेंगे, ठीक है। अब मैं इसको सिर्फ बता देती हूँ कैसे करेंगे। देखिए प्रश्न बारह में आपका उपसर्ग, ठीक है, मूल शब्द, किताब आगे रखी होगी आपने, उसमें देखना है। तो उसमें देखो इन्होंने उदाहरण भी दिया हुआ ऊपर, अप जमा मान जमा इत, अपमानित। इन्होंने क्या किया है, एक मूल शब्द है बीच में, उसमें उपसर्ग भी जोड़ा है, प्रत्यय भी जोड़ा है, फिर नया शब्द बनाया है, मतलब दोनों चीज़ें जोड़ी हैं। तो मैं आपको भी दो उदाहरण दे दूंगी, दो शब्द आप स्वयं बनाएंगे, ठीक है। जैसे सन है पहला, तो देखो प्र, उपसर्ग में क्या लिख दोगे, प्र, प के नीचे पैरों में डालते र, प्र जमा सन जमा इत, तो बन जाएगा प्रसन्नित।
नहीं, नहीं बनेगा। क्या बनेगा? प्र जमा सन जमा ता, प्रसन्नता। इसलिए ये ऊपर का उदाहरण देखकर नहीं उठा के लिख देना कि सारे में यही लगेगा, ये नहीं लगेगा, ये उन्होंने दिया। यहाँ तो इत प्रत्यय जुड़ जाता है, यहाँ पे नहीं। यहाँ जो ठीक जुड़ता हो वही लिखना है। प्र जमा सन जमा ता बन गया प्रसन्नता, है ना। ऐसे अ जमा स्वच्छ जमा ता, अस्वच्छता, ठीक है। ऐसे ही अब बल लिखा हुआ है, अब इसका क्या बनेगा, ठीक है। कई शब्द है ना, कई सारे बन सकते हैं, कोई भी बना सकते हैं, लेकिन ठीक होना चाहिए, ठीक है। और ऐसे ही ये भाव लिखा है तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, ये ऊपर वाले से मैच हो सकता है कुछ, ठीक है। इत प्रत्यय जुड़ सकता है और आगे क्या लग जाएगा वो सोच लो आप, ठीक है। क्या लग जाएगा वो आप नया शब्द बनाइए, ये आपके लिए सोचने के लिए। आओ दोहराएं, नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखने हैं, तो ये तो आसान है। स्वच्छ, अस्वच्छ, शहर, गांव, देश, विदेश, सुगंध, दुर्गंध। ग के ऊपर आधा र आ जाएगा, दुर्गंध। प्रातः, साय, उत्कर्ष, अपकर्ष, ठीक है। अपकर्ष, अ प आगे कर्ष ऐसे ही लिखना है, ठीक है। और प्रश्न चौदह जो है, नीचे दिए गए शब्दों को मानक वर्तनी में लिखना है। तो यहाँ पर विद्यार्थी जैसे इन्होंने लिखा है इस तरह से जोड़ के, आपने क्या करना है, एक्सप्लेन करके लिखना है। वी द लिखेंगे, द में नीचे हलंत, फिर या, फिर विद्यार्थी, जो एक्सप्लेन वे में, ठीक है। यहाँ सुंदर ऐसे लिखा हुआ है, हम बिंदी लगाकर लिखते हैं, सुंदर, स के ऊपर बिंदी आ जाएगी, सुंदर, ठीक है। द्वारा को द, द के नीचे हलंत, वा पूरा आ जाएगा और रा पूरा आ जाएगा। और उत्तर कैसे लिखोगे, उ आधा त पूरा त और र। ऐसे ही उद्यान, उ द के नीचे हलंत, या और न, उद्यान। ऐसे ही बुद्धिमान भी, बु धी द, द के नीचे हलंत, फिर ध आएगा, फिर ध को लगेगी छोटी ई की मात्रा, फिर मान, बुद्धिमान, ठीक है। तो आप भी बुद्धिमान हैं तो आप सही ढंग से इस कार्य को करेंगे। और प्रश्न पंद्रह में ये तो आसानी है। देखिए नीचे दिए गए नीचे दिए गए शब्दों को उनके पर्यायवाची शब्दों से मिलाइए, ठीक है। तो हमने पर्यायवाची शब्दों से मिलाना है, तो देखिए वृक्ष का पर्यायवाची क्या होगा, वृक्ष का पर्यायवाची पेड़, तरु, जलधर, ठीक है? वृक्ष का पर्यायवाची क्या होगा? पेड़, तरु, जलधर। और बादल का क्या बनेगा? बादल आगे मेघ, घन, जलधर, ठीक है? आप ये देख रहे होंगे वृक्ष को भी जलधर कहते हैं और बादल को भी जलधर, क्योंकि दोनों ही जल धारण करते हैं, ठीक है? ऐसे पर्वत, तो पर्वत क्या है? पहाड़, गिरी, अचल, ठीक है? पहाड़, गिरी, अचल। और पक्षी खग, विहग, नभचर, निर्मल, साफ, स्वच्छ, पवित्र। और ये पर्यायवाची याद भी होने चाहिए, ठीक है? तो इनको याद भी करना है आपने, क्योंकि दो दो पर्यायवाची से कम तो लिखने नहीं होते हैं। चलिए अब आप क्या करेंगे, अब हम करेंगे संवाद लेखन। तो संवाद लेखन क्या होता है? डायलॉग्स, ठीक है? तो यहाँ कह रहे हैं कि आपने क्या लिखना है। मान लीजिए आपके चाचा जी आपके मित्र के पड़ोसी हैं, आपके चाचा जी आपके मित्र के पड़ोसी हैं, ठीक है? आपके दोस्त के पड़ोस में रहते हैं आपके चाचा जी। आपने अपने मित्र को कुछ सामान अलग-अलग लिफाफों में डालकर उन्हें देने के लिए दिया। मित्र द्वारा सामान चाचा जी को पहुंचाने के बाद उसका विवरण देते हुए आपके मित्र और आप में हुई बातचीत को लिखिए। देखिए बातूनी पाठ में हमने क्या पढ़ा था, उन दो व्यक्तियों के बीच की बात। अब ये क्या, किसने सामान कहाँ देना है, उन्होंने तो क्या दिया था, चिट्ठी दी थी, लिफाफा उसमें डाल के, लिफाफे में डाल के उसको पोस्ट ऑफिस में डालना था, है ना, वहाँ पे देना था। और आप, आपने क्या करना है, आपने कुछ सामान दिया है, मित्र को सामान दिया आपने अलग-अलग लिफाफों में, और आपने क्या कहा कि इसको चाचा जी को पहुंचाना है। फिर उसने चाचा जी को पहुंचाने के बाद उसका विवरण देते हुए, ठीक है, मित्र द्वारा सामान चाचा जी को पहुंचाने, चाचा जी को पहुंचा दिया, अब उसका विवरण देते हुए आपके मित्र और आप में हुई बातचीत को लिखिए। तो ठीक है, फिर आप लिखेंगे, आप हैं, फिर आप अपना लिखेंगे, हाँ भाई मैंने तुम्हें लिफाफों में अलग-अलग सामान जो दिया था तुमने चाचा जी तक पहुंचा दिया। साथ में विराम चिन्हों का भी ध्यान रखेंगे और क्रमबद्धता भी होनी चाहिए कि यहाँ डायलॉग बोला कुछ और यहाँ लिख दिया कुछ। मित्र कहेगा हाँ दोस्त पहुँचाया तो, पर बड़ी मुश्किल से, है ना। फिर आप कहेंगे अरे मुश्किल कैसी?
मित्र, अरे पूछो ही मत, अरे मैं वहाँ से गया तो फिर मुझे ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, जैसे बात नहीं कर रहा था ना। फिर आप कहेंगे अच्छा अच्छा ऐसी बात थी, पर मैंने तो बड़े अच्छे से एक एक लिफाफे में अलग अलग, अरे मैं तो भूल ही गया, कुछ इस तरह से आप जो भी है अपने अनुसार अपनी मर्ज़ी से अपने आप लिखेंगे, ठीक है। जितना अपने आप लिखोगे उतना आपको आएगा, आपका दिमाग चलेगा, कल्पना शक्ति बढ़ेगी, ठीक है। तो ये हमारा पाठ अभ्यास सागर का चौथा पाठ बातूनी यहाँ पर समाप्त हो जाता है। और इसका व्याकरण का विषय था हमारा बातूनी का उपसर्ग और प्रत्यय। तो आपने उपसर्ग और प्रत्यय अच्छे से याद करने हैं। साथ में संवाद लेखन कैसा होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, छोटे वाक्य होने चाहिए, विराम चिन्हों का ख्याल रखना चाहिए, क्रमबद्धता होनी चाहिए। इन बातों का ध्यान रखते हुए आप संवाद लेखन करेंगे और अपने शब्दों में लिखेंगे, ठीक है। चलिए अब बाय एंड थैंक यू.